मिडल ईस्ट का बहुत ही फेमस डेजर्ट बसबूसा या रवा केक बनाते हैं। ये बसबूसा हम क्रीम वाला बनाएंगे, यानी कि इसमें बीच में ये क्रीम की लेयर रहेगी। तो रेसिपी बनाने के लिए हमें लेना है 1 कप रवा, इसमें हम डालेंगे आधा कप चीनी, 2 चम्मच डालना है Baking Powder और 1 कप हमें अच्छी तरह से फेंटा हुआ दही डाल लेना है। 3/4 कप मेल्ट किया हुआ Butter डालना है। गरम नहीं डालेंगे Butter को, हम रूम टेम्परेचर पर आ जाए ये मेल्ट किया हुआ Butter तब इसे डाल देते हैं। अंडे हमें 3 डालना है, तो एक एक करके मैं अंडों को डाल रही हूँ। आधा चम्मच डाल लेते हैं Vanilla Essence, इससे फ्लेवर तो आएगा और अंडों की स्ट्रॉन्ग स्मेल भी चली जाएगी। तो सारी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। Butter मैंने सॉल्टेड लिया हुआ है, अगर अनसॉल्टेड Butter आप ले रहे हैं तो इसमें आधा चम्मच नमक भी डाल लीजिए। तो सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी है, बसबूसा का बैटर बनकर रेडी है। अब एक कंटेनर ले लेते हैं, आप चाहे तो एल्यूमिनियम का कंटेनर भी ले सकते हैं। इस पर Butter लगा लेते हैं और रवा इस पर छिड़क देंगे। अब आधा जो बैटर है बसबूसा का हम यहाँ पर डाल देंगे, इसे सारी जगह पर फैला लेंगे। प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्री पर बेक करना है 20 से 25 मिनट के लिए। पतीले में या कढ़ाई में अगर आप बेक कर रहे हैं तो उतना ही टाइम लगेगा। बसबूसा बेक हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। 1 कप लेंगे चीनी और 1 ही कप ले लेते हैं पानी। पानी में चीनी मीडियम फ्लेम पर घुल जाए, इसके बाद हमें इसमें डालना है 1 चम्मच गुलाब का पानी, खुशबू और फ्लेवर बढ़िया आ जाएगा इससे। और 1 चम्मच नींबू का रस डालेंगे, इससे चाशनी जमेगी नहीं, क्रिस्टलाइज नहीं होगी। तो चाशनी बनकर रेडी है। अब हमें क्रीम बनाना है। इसके लिए 1 कप लेंगे दूध और दूध में डाल लेते हैं 1/4 कप दूध का पाउडर। 1 बड़ा चम्मच इसमें डाल देंगे चीनी, 2 चम्मच डाल लेना है कॉर्नफ्लावर। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करना है। फ्लेम को अभी मैंने ऑन नहीं किया है। सारी चीज़ें मिक्स हो जाए इसके बाद हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। अच्छा सा बॉईल आने लगे इसमें और ये मिक्सचर गाढ़ा हो जाए, इसके बाद फ्लेम को बंद कर देंगे और अब डालेंगे इसमें 1/4 cup fresh cream. Fresh cream डालकर सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। तो ये बसबूसा के लिए बीच की जो क्रीम की फिलिंग है वो बनकर रेडी हो गई है। बसबूसा को मैंने निकाल लिया है। इसे रूम टेम्परेचर पर आने देंगे और इसके बाद इस पर ये बनाई हुई क्रीम डाल देते हैं। क्रीम को सारी जगह फैला लेंगे और फिर इसमें हमें डाल देना है बसबूसा का आधा बैटर। बसबूसा के बैटर को अच्छी तरह से ये कंटेनर में हम फैला लेते हैं। बादाम से इसे हम सजा लेंगे। आप चाहें तो छील कर भी बादाम डाल सकते हैं।
अब फिर से हम इसे बेक करेंगे 180 डिग्री पर 20 से 25 मिनट के लिए प्री हीटेड ओवन में इसे बेक कर लेते हैं। बसबूसा बेक हो चुका है। मैं इसे इस तरह के स्क्वायर पीसेस में काट रही हूँ और ऊपर से हमें चाशनी डालना है शुगर सिरप जो हमने बनाया हुआ है। तो आधा शुगर सिरप मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। 10 मिनट के लिए इसे इसी तरह से छोड़ देना है ताकि चाशनी अंदर तक चली जाए और फिर ये बसबूसा रेडी है सर्व करने के लिए। थोड़ा सा बारीक चॉप किया हुआ पिस्ता भी मैं इस पर डाल रही हूँ। क्रीम से भरा हुआ बसबूसा या क्रीम वाला रवा केक बनकर रेडी हो गया है। सर्व करने के टाइम इस पर थोड़ा सा और शुगर सिरप डाल लीजिए।